अगर आप अपने जीवन के हर कदम पर जीतना चाहते हो ना तो दोस्तों हमेशा याद रखना, बल से ज़्यादा बुद्धि का इस्तेमाल करना है। क्यों? क्योंकि बल लड़ना सिखाता है और बुद्धि जीतना। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य वासुदेव मिश्रा आपका अपने चैनल Bhavishywani-Power Of The Lord में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का यह ज्योतिष का कार्यक्रम आप लोगों के लिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कार्यक्रम साबित होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज हम बात करेंगे दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी महाराज के राशि परिवर्तन प्रभाव के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य का राशि परिवर्तन हो चुका है। वह अपनी वर्तमान मूल त्रिकोण राशि tula राशि को छोड़ करके अपने शत्रु मंगल की साधारण राशि अर्धजलीय राशि वृश्चिक राशि में प्रवेश कर चुके हैं। कब? 25 दिसंबर 2023 की प्रातः छह बज के नौ मिनट पर। कब तक रहेंगे? तो आने वाले साल 2024 के जनवरी महीने की 18 तारीख तक इसी राशि में गोचर करते हुए आपको प्रभावित करेंगे। उसके पश्चात फिर परिवर्तन करके देवगुरु बृहस्पति की जो मूल त्रिकोण राशि है dhanu rashi, उसमें शुक्राचार्य का प्रवेश हो जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों बिल्कुल विस्तार पूर्वक आपको बताएंगे कि किस प्रकार से वैभव, सुख सुविधा, भोग विलास, ऐश्वर्य के कारक ग्रह शुक्राचार्य आने वाले 18 जनवरी तक वृश्चिक राशि में गोचर करते हुए कैसा परिणाम आपको प्रदान करेंगे। इस समयावधि में विशेष तौर पर किन किन क्षेत्रों में आपको लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, तो वहीं विशेष रूप से किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ शुक्राचार्य के इस गोचर प्रभाव को और ज़्यादा श्रेष्ठ और बेहतर बनाने के लिए कौन सा उपाय आपको करना चाहिए, बिल्कुल विस्तार पूर्वक हर एक जानकारी आपको बताने का प्रयास करेंगे। इसलिए अगर आप भी एक वृश्चिक राशि के जातक हैं तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कार्यक्रम को अंत तक देखने का प्रयास कीजिए। और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्श लेना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर मिल जाएगा, जहां से आप संपर्क करके अपनी जन्म कुंडली का बिल्कुल विस्तार पूर्वक विश्लेषण करवा सकते हैं। तो दोस्तों, शुक्र यह काल पुरुष का सुख है, ऐश्वर्य, भोग विलास। मूल रूप से शुक्राचार्य किसी भी प्रकार से कोई कष्ट या परेशानी उत्पन्न नहीं करते, लेकिन यह जितना श्रेष्ठ और उत्तम परिणाम tula राशि, dhanu rashi और meen rashi में देते हैं, उतना श्रेष्ठ परिणाम यहाँ पर वृश्चिक राशि में नहीं दे पाते। लेकिन फिर भी यहाँ पर कई प्रकार से आपको सकारात्मक परिणाम प्रदान करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर शुक्राचार्य एक जल तत्वीय राशि में गोचर करेंगे, जो खुद ही एक जल तत्व के ग्रह हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उनके बल में वृद्धि हो जाएगी। वह बेहद ही ज़्यादा शक्तिशाली और प्रभावशाली बन जाएंगे, जिसके परिणाम स्वरूप कुछ मामलों में आपको अच्छा परिणाम यहाँ पर देने का प्रयास करेंगे।
तो दोस्तों, यह भी आपको याद रखना चाहिए कि गोचर बिल्कुल पूरी तरीके से आपकी कुंडली में स्थित ग्रहों की स्थितियां और वर्तमान दशा अंतर्दशा के ऊपर डिपेंड करती है। यह बिल्कुल मौसम के समान होता है और मौसम हर किसी के लिए एक समान नहीं होता। जिस प्रकार से अगर आपका इम्यून सिस्टम बलवान है तो मौसम भले ही कितना खराब क्यों ना हो, आपको प्रभावित नहीं कर पाता। ठीक उसी प्रकार से ज्योतिष शास्त्र के मर्मज्ञ कहते हैं कि गोचर में हम जिस ग्रह की चर्चा कर रहे हैं, अगर वह ग्रह जन्म कुंडली में बेहतरीन स्थिति में है, केंद्र या त्रिकोण में अपनी उच्च राशि, अपनी मूल त्रिकोण राशि में है, शुभ ग्रहों के प्रभाव में है, तो निश्चित तौर पर भले ही वह ग्रह गोचर में कितना खराब क्यों ना हो जाए, भले ही वह त्रिक स्थान में पाप ग्रहों के प्रभाव में आकर गोचर करने लगे, फिर भी वह आपको उतना नेगेटिव परिणाम, नुकसान नहीं पहुंचाता जितना वह जन्म कुंडली में कमजोर होने पर पहुंचाता है। यह बात हमेशा याद रखिए। तो दोस्तों देखिए, आप लोगों के लिए यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए शुक्राचार्य का यह जो गोचर है यह आपकी राशि के ऊपर ही होगा। वैसे तो इसे उतना अनुकूल नहीं कहा जा सकता। क्यों? क्योंकि वैसे तो शुक्राचार्य आपके लिए एक एंटी प्लैनेट्स बनते हैं। यहाँ पर शुक्रदेव कहीं ना कहीं आपको भटकाव की ओर लेकर के जा सकते हैं। हाँ, आप संघर्ष कीजिए, मेहनत कीजिए, एफर्ट लगाइए, आपके व्यक्तित्व में जितना ज़्यादा हो सके सकारात्मक बदलाव लेकर के आइए। तो कैसा बदलाव? अगर आप सादा कपड़ा पहनते हैं, बहुत ज़्यादा सजते हैं, फैशन करते हैं, यह कोई मायने नहीं रखता। यहाँ पर शुक्र के ऊपर शनि और राहु की दृष्टि पूर्ण रूप से पड़ने वाली है, जिसके परिणाम स्वरूप इस समय आपको अपने चरित्र पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। आप अपने चरित्र को बेदाग कीजिए, कोई भी ऐसा कार्य मत कीजिए जिसकी वजह से आपके ऊपर उंगली उठाई जा सके। बाकी इस समय आपको सभी तरफ से सहयोग की प्राप्ति होने वाली है। आपके मान सम्मान में, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। वैसे तो मैं जानता हूं कि यह गोचर आपके लिए थोड़ी परेशानीदायक साबित होगा, परेशानी में अवश्य ही आपको डालने का प्रयास करेगा। इस समय दाम्पत्य जीवन में, वैवाहिक जीवन में कलह क्लेश की स्थिति बन सकती है। इस समय प्रेम संबंधों में थोड़ी बहुत परेशानी रहेगी। और हाँ, एक बात आपसे जरूर कहना चाहूँगा, शुक्र की दृष्टि सप्तम भाव पर होगी। शुक्र अपने ही घर को दृष्टि गोचर करेंगे। तो ऐसे में दोस्तों, अगर आप ईमानदार हैं, अपने जीवन साथी के प्रति, अपने लाइफ पार्टनर के प्रति अगर आप ईमानदार हैं, तो इससे आपके दाम्पत्य जीवन में, वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगी।
नहीं तो यह दाम्पत्य जीवन में परेशानी की स्थिति, लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद की स्थिति कराएगा ही कराएगा। तो वहीं विद्यार्थियों के लिए इस गोचर काल के दौरान मैं सफलता देख रहा हूं। हालांकि इस समय आपका मन थोड़ा बहुत पढ़ाई से भटक सकता है, लेकिन फिर भी अगर आप अपने मन को स्थिर करते हैं तो निश्चित तौर पर आपको इस समय अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में भी विशेष तौर पर सफलता की प्राप्ति होगी। देखिए, यहाँ पर शुक्र के ऊपर शनि और राहु की दृष्टि पड़ेगी, जिसके परिणाम स्वरूप इस समय भोग विलास की तरफ नेगेटिव तरीके से आपका मन भाग सकता है। इसलिए दोस्तों, जितना ज़्यादा हो सके शुक्र के इस गोचर काल के दौरान आपको अपने आप को बिल्कुल पूरी तरीके से नियंत्रण में रखना है। जितना ज़्यादा हो सके इस समय आप अध्यात्म के प्रति अपने मन को लगाने का प्रयास कीजिए। हालांकि ऐसा तो नहीं होगा, मैं जानता हूं, लेकिन फिर भी आपसे कहना चाहता हूं कि इस समय जितना ज़्यादा हो सके अनियंत्रित शुक्र के प्रभाव में आने से आपको बचना चाहिए, अन्यथा यह आपके लिए नेगेटिव परिणामदायक साबित होगा। लेकिन यहाँ पर आपको अपने कार्य क्षेत्र में लाभ की प्राप्ति होगी, बिजनेस व्यापार में सफलता की प्राप्ति होगी। बस आपको अपने ऊपर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। यानी कि अगर आप अपने आप पर नियंत्रण रख लेते हैं, अपने चरित्र के ऊपर कंट्रोल कर लेते हैं, तो निश्चित तौर पर शुक्राचार्य का यह जो गोचर काल है दोस्तों, यह आपको आपके कार्य क्षेत्र में इतना सफल और आपको इतना प्रसिद्ध बनाएगा कि हर किसी के मन में कुछ न कुछ समय के लिए तो आप जरूर आएंगे। आपको बता दें, इस समय आपको अपने व्यापार में खास करके जो लोग चमकती धमकती चीज़ों का, फैशन का या फिर खान पान का बिजनेस व्यापार करते हैं, उन लोगों को शुक्राचार्य की कृपा से इस समय विशेष तौर पर सफलता की प्राप्ति, लाभ की प्राप्ति होने वाली है। कुल मिलाकर के यह गोचर काल आपके लिए लाभ के मामले में अच्छा है, लेकिन आपको इस समय थोड़ा सावधानी बरतनी है, जिनके बारे में बताया जा चुका है। फिर भी शुक्र महाराज के इस गोचर काल को बेहतरीन बनाने के लिए जो नकारात्मक चीज़ें आपको फेस करनी पड़ सकती है, वह आपको फेस ना करना पड़े, इसके लिए आपको गुलाब का पुष्प देवी के मंदिर में जाकर के उन्हें अर्पित करना है। कब करना है? तो शुक्रवार के दिन करना है। इससे आपको काफ़ी हद तक फायदा मिलेगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे एक नए और ताज़ा एपिसोड में, तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।